सो हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करने वाले हैं रसायन विज्ञान, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन हम डिस्कस करने वाले हैं विथ डायग्राम। डायग्राम के साथ इनको समझने की कोशिश हम करेंगे। पहला क्वेश्चन है, और ये जो क्वेश्चन है ये डायरेक्ट आपको एग्जाम में देखने को भी मिल जाएंगे। ऊर्जा के निम्न रूपों में से कौन सा एक अपघटन प्रकार की रासायनिक अभिक्रिया लाने में मदद नहीं कर सकता? देखो विद्यार्थियों, यहाँ पर पूछा गया है रासायनिक अभिक्रिया लाने में मदद नहीं कर सकता, यानी कि आपको पता होना चाहिए कि कौन-कौन सा मदद कर सकता है रासायनिक अभिक्रिया लाने में। ठीक है, तीन ऐसे ऑप्शन है जो रासायनिक अभिक्रिया लाने में मदद करते हैं, जबकि एक ऐसा ऑप्शन है जो रासायनिक अभिक्रिया लाने में मदद नहीं करता, तो वो आपको बताना है। ऑप्शन है heat energy, mechanical energy, light energy और इलेक्ट्रिकल एनर्जी। बताइए, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका मैकेनिकल एनर्जी, यांत्रिक ऊर्जा, क्योंकि ये जो ऊर्जा है रासायनिक अभिक्रिया लाने में कभी मदद नहीं करती, क्योंकि ये तो यांत्रिक तरीकों से प्रोड्यूस की जाती है, जैसे किसी को घुमाकर यांत्रिक ऊर्जा प्रोवाइड करवाना, जबकि हीट हो गया और प्रकाश हो गई और विद्युत हो गई, इनको तो रासायनिक अभिक्रिया लाने में मदद कर सकता है। चलो डायग्राम से भी समझ लेते हैं। जैसा कि आपको पता होना चाहिए, काफ़ी सारे टाइप की एनर्जीज होती है, जैसे थर्मल एनर्जी हो गई, ठीक है, light energy, chemical energy, nuclear energy, electrical हो गई, ठीक है, ग्रेविटी भी एक एनर्जी है, ठीक है, और ये लास्ट में मैकेनिकल एनर्जी, यानी कि किसी को ऐसे यांत्रिक तरीके से प्रोड्यूस करना। तो इनमें से आपने देखा होगा कि जो लाइट एनर्जी हो गई, जो आपकी थर्मल हो गई, ठीक है, और यहाँ पर केमिकल हो गई, इनको तो लाया जा सकता है केमिकल फॉर्म में। तो ये कुछ टाइप होते हैं आपके एनर्जी के फिजिक्स में, जो कि आपको पता होना चाहिए, जैसा कि यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे। तो मैकेनिकल एनर्जी को रासायनिक में नहीं लाया जा सकता। चलो बढ़ते आगे की ओर, इसीलिए राइट ऑप्शन यांत्रिक ऊर्जा। अगला, निम्न में से कौन सी क्रिया अनैच्छिक क्रिया नहीं है? यानी कि यहाँ पर आपको पता होना चाहिए कि कौन-कौन सी जो क्रिया है वो अनैच्छिक है, यानी कि रिफ्लेक्स है, जो ऑटोमेटिक होती है। तीन तो है ऑटोमेटिक होने वाली और एक है जो ऑटोमेटिक नहीं होती है, वो हमारे कंट्रोल में होती है। वो ऑप्शन आपको चुनना है। बताइए, ऑप्शन आपके सामने, घुटनों में झटका यानी कि कनी जर्क, कासना, निगलना या फिर चमकती रोशनी में आंखों का बंद होना। कौन सी अनैच्छिक क्रिया नहीं है? Not a reflex action.
तो देखो विद्यार्थियों, पहले तो तीन हमको याद होना चाहिए कि कौन कौन सी रिफ्लेक्शन एक्शन है। तो यहाँ पर पहला ऑप्शन है कि कनिजर्क, यानी कि घुटनों में झटका, यानी कि जैसे आप टेबल पर पैर लटका कर बैठे हो, अगर आपके जो यहाँ पर कनी होता है, ठीक है, यहाँ पर जो घुटना होता है इस पर कोई चोट मारे तो आपका पैर मूवमेंट करेगा, ऑटोमेटिक करेगा, ऑटोमेटिक। प्रयोग करके देख लेना, इसका डायग्राम भी दिखाऊंगा मैं आपको। तो ये भी ऑटोमेटिक होने वाली क्रिया है, यानी कि अनैच्छिक क्रिया है। अब कासना, देखो काशी तो आपको पता है ऑटोमेटिक ही होती है काशी। जब आपको काशी होती है तो हमारे कंट्रोल में नहीं होता कि हम रोक सके, वो होती रहती है। तो ये भी क्या है, अनैच्छिक क्रिया है, ठीक है। और यहाँ पर देखो निगलना, ये तो हमारे कंट्रोल में होता है, किसी भी चीज़ को निगलना हमारे कंट्रोल में होता है। जैसे चिग्गम हम खाते हैं तो उसको हम निगलते नहीं है क्योंकि वो हमारे कंट्रोल में है, ठीक है। तो ये इसको छोड़ दो अभी आप। अगला है रोशनी में आंखों का बंद होना। जैसे मान लो कोई भी ब्लास्ट हो गया, काफ़ी सारी रोशनी हो गई, तो वहाँ आंखें ऑटोमेटिक क्या हो जाती है, बंद हो जाती है ऑटोमेटिक। जैसे मान लो कोई भी बिजली कड़कती है तो काफ़ी सारा उजाला होता है तो हमारी आंखें बंद हो जाती है, तो वो भी क्या है, ऑटोमेटिक। तो ये भी हमारे कंट्रोल में नहीं है, ऑटोमेटिक ही बंद हो जाती है। हमारे कंट्रोल में क्या है, निगलना। क्या है, निगलना। तो यहाँ पर भी क्या पूछा है, अनैच्छिक क्रिया नहीं है, तो ये वाली क्या है, ऐच्छिक क्रिया है, ये अनैच्छिक क्रिया नहीं है। तो यही हो गया हमारा राइट ऑप्शन। ऐसे आपको आंसर करना होता है और ऐसे आप टॉप बनते हो, ठीक है। तो यहाँ पर ये हमारा राइट ऑप्शन होगा स्वाल्विंग। अब यहाँ पर आप सोच रहे हो सर ये कनिजर्क क्या होता है, ये ऑप्शन दे रखा ना घुटनों में झटका, चलो इसको देख लेते हैं। सो यहाँ पर कनी जर्क होता है इस प्रकार का, जैसे टेबल पे पैर लटका के ऐसे बैठे हो और यहाँ पर कोई चोट मारे तो ये हमारा पैर ऑटोमेटिक इधर आता है, इसको बोलते हैं कनी जर्क। इधर देखो आप, ये प्रयोग घर पे भी कर लेना, पैर लटका के बैठना और यहाँ पर किसी से बोलना कि चोट मारे, ठीक है। तो ऑटोमेटिक हमारा पैर इधर जाएगा, तो ये भी क्या है, अनैच्छिक क्रिया में आता है, ये हमारे कंट्रोल में नहीं है। सो यहाँ पर ये भी हमारे कंट्रोल में नहीं है, ये भी नहीं है और ये भी नहीं है, ये है हमारे कंट्रोल में, तो ये हमारी अनैच्छिक क्रिया नहीं है, ये हमारा राइट ऑप्शन। चलो अगला है, निम्न में से कौन सा एक सबसे क्षारीय ऑक्साइड है, सबसे ज्यादा क्षारीय ऑक्साइड आपको बताना है। Which of the following most basic oxide, M G O, S O two, L two O three, N A two O. पता है ना आपको, आवर्त सारणी में ऊपर से नीचे जाने पर, दाएं से बाएं जाने पर सारे गुण का क्या होता है, अगर पता है तो आप बता भी दोगे।
तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका option D N A two O ठीक है, सबसे ज़्यादा क्षारीय है। ये आपको पता होना चाहिए कि आपका जो बेसिक ऑक्साइड होते हैं वो होता है एन ए टू ओ, ठीक है, और जो एम्फोटेरिक होता है वो होता है एल टू ओ थ्री। ये एम्फोटेरिक होता है, आपका याद रखना, क्या होता है एम्फोटेरिक, उभयधर्मी, ठीक है। और ये होता है acidic P two O five, ये एसिडिक होता है। और एस आई ओ टू क्या होता है, वीक एसिड होता है। तो कुछ इन्फॉर्मेशन है जो आपको पता होना चाहिए, और चैनल सब्सक्राइब कर रखा है तो इसका मतलब आपको हर एक अपडेट यहाँ पर मिलेगी, ठीक है। तो अगला है यहाँ पर जो राइट ऑप्शन है वो क्या होगा, बेसिक है तो हमारा एन ए टू ओ, इसीलिए right option is N A two O, most basic. अगला आता है आपका आवर्त सारणी के निम्न समूह में से कौन सा तत्व ऐसे संबंधित होगा जिसकी द्रव्यमान संख्या आपको 27 दे रखी है, और इसका प्रोटॉन है ना 14 प्रोटॉन न्यूट्रॉन है इसमें, प्रोटॉन नहीं दे रखा है इसमें, और प्रोटॉन तो आपको निकालना आना चाहिए। द्रव्यमान संख्या दे रखी है, केंद्रक में न्यूट्रॉन संख्या दे रखी है। अब आपको समूह बताना है कि कौन से समूह में आएगा ये। बहुत ही आसान है, देखो बहुत ही आसान, कर लिया होगा आपने, ठीक है। देखो अब यहाँ पर प्रोटॉन की संख्या दे रखी है तो न्यूट्रॉन की संख्या हमको निकालना आना चाहिए। न्यूट्रॉन की दे रखी है, प्रोटॉन की हमको निकालना है, ठीक है। तो कैसे निकालोगे, बहुत सिंपल, द्रव्यमान संख्या में से निकाल दो न्यूट्रॉन की संख्या को, आ जाएगी प्रोटॉन की संख्या। कितनी आई यहाँ पर, तेरह, तेरह आ गई प्रोटॉन की संख्या, और ये कौन सा समूह में आ गया, तेरहवें में। तो कितना आसान है देख लो, राइट ऑप्शन इज, ठीक है। क्योंकि अगर हमको द्रव्यमान संख्या दे रखी है, न्यूट्रॉन की संख्या दे रखी है, तो हम प्रोटॉन की संख्या निकाल सकते हैं, इसीलिए यहाँ पर तेरह हमारा सही है। देखो आप इधर देखो, proton are Z minus N is तेरह, क्लियर। चलो बढ़ते आगे की ओर। सो बेसिक है, थोड़ा सा दिमाग लगाना है आपको बस। अब यहाँ पर है निम्न अभिक्रिया में कौन सी संयुक्त अभिक्रिया का एक उदाहरण नहीं है। इधर देखो नहीं है बताना है आपको, यानी कि आपको पता होना चाहिए कि कौन कौन सी अभिक्रियाएं संयुक्त अभिक्रिया है। तो मैं बताना चाहूंगा आपको, ये भी संयुक्त अभिक्रिया है क्योंकि इसमें भी ऐड हो रहा है, इसमें भी कॉम्बिनेशन हो रहा है, इसमें भी कॉम्बिनेशन हो रहा है, इसमें भी कॉम्बिनेशन हो रहा है, बट इसमें कॉम्बिनेशन नहीं हो रहा क्योंकि सी ओ टू तो एक गैस है, ठीक है, और गैस सी ओ एच के साथ कैसे, ये है आपका सी ओ एच घोल, ठीक है। तो ये आपका संयुक्त अभिक्रिया का उदाहरण नहीं है, यानी कि ऑप्शन डी देख लो आप। अगला, कार्बन तत्व के कौन से समस्थानिक का स्थान आधुनिक आवर्त सारणी में है? तो बहुत आसान है, जो आधुनिक आवर्त सारणी है उसमें नीचे तो हम क्या लिखते हैं, कोई भी तत्व हो गया जैसे मान लो एक्स, तो नीचे तो हम क्या लिखते हैं, परमाणु संख्या, ऊपर द्रव्यमान संख्या। तो समझ गए आप, यानी कि कार्बन में परमाणु संख्या लिखो, ऊपर द्रव्यमान संख्या लिखो, ठीक है। ये दे रखा है आपके चौथवे में, तो right option is C six, six C और बारह, ये वाला। कितने अच्छे अच्छे क्वेश्चन है। और ये तो आउट ऑफ सिलेबस, इसको तो छोड़ सकते हो आप। अगला है, निम्न में से कौन सा एक क्षार है और एल्काइड नहीं है, यानी कि वो क्षार तो है बट एल्काइड नहीं है। बताओ, क्षार तो है बट एल्काइड नहीं है। तो मैंने आपको डायग्राम दिखाया था जब MKS ACADEMY पर अगर आपने क्लास ली होगी, ठीक है, और उसमें दो तत्व ऐसे थे जो क्षार थे बट वो एल्काइड नहीं थे, और दो ऐसे तत्व थे जो एल्काइड तो थे बट वो क्षार नहीं थे। तो एक बार और दिखा देता हूँ डायग्राम को। ये डायग्राम आपको याद रखना होगा और यहाँ से चार क्वेश्चन बन सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये वाले तो है आपके क्षार बटे एल्काइड नहीं है, ठीक है, याद रखना। और ये है आपके एल्काइड बटे क्षार नहीं है, उल्टा एक दूसरे का। तो हमसे पूछा गया है कि क्षार, तो क्षार तो दो ही दे रखे, एक तो कॉपर का ऑक्साइड और एक जिंक का ऑक्साइड। ये क्षार है बट ये एल्काइड नहीं है। इधर देखो आप, ये एल्काइड नहीं है। एल्काइड कौन है? NaOH और KOH। और हमसे क्वेश्चन में पूछा गया है कि कौन सा क्षार है, तो दो ही है, एक तो कॉपर के ऑक्साइड और एक जिंक के ऑक्साइड। तो दोनों में से ही आंसर होगा हमारा। तो देखते ऑप्शन में क्या क्या दे रखा है। तो अभी डायग्राम मैंने आपको दिखाया, वहाँ पर आपने क्या सीखा कि कॉपर के ऑक्साइड और जिंक के ऑक्साइड ये दो ही ऐसे हैं जो एक क्षार है और एल्काइड नहीं है। तो देखो कहाँ पर दे रखा है जिंक का ऑक्साइड, ये दे रखा तीसरे वाले में। तो बस यही हमारा क्या है, क्षार है और एक एल्काइड नहीं है। तो राइट ऑप्शन भी तो यही है। ऐसे आपको समझना होता है। अगर मान लो एग्जाम में ये नहीं दे रखा है, अगर सी ओ ओ दे रखा है तो वो वाला सही है फिर, ठीक है। तो ये दो याद रखना है आपको, जो आपके क्षार है और एल्काइड नहीं है। चलिए अब आप बोलेंगे सर ये डायग्राम कहाँ मिलेगा? ये मिलेगा आपको टेलीग्राम पर। टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है सही। अगला क्वेश्चन है, प्लेटिनियम धातु को विघटित करने के लिए निम्न में से कौन से एक तरल पदार्थ का उपयोग किया जाता है? बताओ। Which of the following liquid use dissolve platinum?
ऑप्शन है फ्यूमिंग नाइट्रिक अम्ल या फिर एक्वारेजिया या फिर सांद्रिक सल्फ्यूरिक अम्ल या फिर आपका सांद्रिक हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। बताइए विद्यार्थियों। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका एक्वारेजिया यानी कि अमलराज। और अमलराज से ही क्या होता है, प्लेटिनम हो गया, सोना हो गया, जो कीमती धातु है उनको डिजोल्व किया जाता है। अब आपको पता होना चाहिए अमलराज क्या होता है, अमलराज के बारे में जानना जरूरी है। तो अमलराज, चलो मैं आपको दिखाता हूँ क्या होता है। ये होता है आपका एक्वारेजिया यानी कि अमलराज। किस किस से मिलकर बना होता है? वन रेशियो तो एच सी एल का और three ratio H N O three का। ये आपने पढ़ा भी होगा, one ratio H C L का और तीन ratio H N O three is called aqua regia. इधर देखो आप, एक्वारेजिया एक अनुपात एच सी एल, तीन अनुपात N H N O three, ठीक है। अब इधर भी देखो, यानी कि जहां पर आप सौ M L H N O three लेते हो तो इसका तीन गुना आपको एच सी एल लेना होगा, उनको मिलाना होगा, ये आपका एक्वारेजिया हो जाता है वन रेशियो थ्री। तो सौ एम एल इधर ये हो गया, तीन सौ एम एल आपका एच सी एल हो गया। और यही है वो जिसमें सोने को और प्लेटिनियम को डिजोल्व किया जाता है। तो ऐसे आपको पता होना चाहिए। क्लियर? बढ़ते आगे की ओर। तो यहाँ पर भी राइट ऑप्शन वही है, एक्वारेजिया, अमलराज। अगला, प्रोपेन का अगला उच्च सजात पहचाने जो एक शाखित श्रृंखला एल्केन है। नॉर्मल ब्यूटेन, आइसोपेंटेन, नियोपेंटेन या फिर आइसोब्यूटेन। प्रोपेन का अगला आपको पहचानना है। तो यहाँ पर देखो क्वेश्चन को समझो, प्रोपेन का अगला होना चाहिए, ठीक है, और शाखित होना चाहिए। तो बहुत आसान है, प्रोपेन का अगला हो गया आपका ब्यूटेन, ठीक है, और शाखित की बात करें तो आइसो वाले में शाखित ज़्यादा होता है, तो आइसोब्यूटेन हो जाएगा हमारा राइट ऑप्शन, क्योंकि शाखित की बात यहाँ पर कही गई है, तो शाखित तो आइसो वाले होते हैं। चलो मैं दिखा देता हूँ आपको, इधर देखो आप आइसोब्यूटेन देखो आप कितना ज़्यादा शाखित है, जबकि नॉर्मल ब्यूटेन तो कुछ भी नहीं है शाखित, जबकि आइसोब्यूटेन बहुत ज़्यादा ब्रांचेज है, यहाँ पर कितनी ज़्यादा ब्रांचें निकली हुई है, तो इसीलिए हमारा राइट ऑप्शन आइसोब्यूटेन होगा। I hope आपको समझ में आया होगा, क्योंकि क्वेश्चन ने यही पूछा है प्रोपेन से उच्च होना चाहिए और शाखित होना चाहिए, ठीक है, तो आइसोब्यूटेन। अगला, निम्नलिखित ऑक्साइडों में से उभयधर्मी ऑक्साइड आपको बताना है। एम्फोटेरिक, और मैंने आपको बताया भी था कि अम्लीय ऑक्साइड क्या होते हैं, क्षारीय ऑक्साइड क्या होता है और एक होता है उभयधर्मी ऑक्साइड। तो आपसे पूछा उभयधर्मी के बारे में, तो कम से कम आपको तीन से चार एग्जाम्पल पता है ना, तो भी आप कर दोगे एग्जाम में। तो उभयधर्मी में आता है आपका A L two O three जो ये दे रखा, तो राइट ऑप्शन भी यही होगा हमारा A L two O three. और इसका डायग्राम भी दिखा देता हूँ जिसमें आपको क्षारीय, अम्लीय और एम्फोटेरिक यानी कि उभयधर्मी तीनों एक साथ अच्छे से समझाए हुए हैं। यहाँ पर देखो आप, ये ऑक्साइड के टाइप, ठीक है, दो होते हैं, एक तो मेटालिक होता है और एक नॉन मेटालिक होता है। तो मेटालिक में तो आता है आपका बेसिक ऑक्साइड और एम्फोटेरिक, और नॉन मेटालिक में आता है आपका एसिडिक ऑक्साइड और न्यूट्रल ऑक्साइड। तो क्वेश्चन में यूँ भी पूछा जा सकता है आपका कि न्यूट्रल ऑक्साइड कौन कौन से, एसिडिक कौन कौन से, एम्फोटेरिक तो पूछ ही लिया अभी, और बेसिक यानी कि क्षारीय। तो बेसिक में आता है आपका सी ओ हो गया, एन ए टू हो गया, और एम्फोटेरिक में आता है आपका G A two O L two O three, और एसिडिक में आता है आपका S O two C O two, और न्यूट्रल में क्या आएगा एन ओ सी ओ। तो ये आपको पता होना चाहिए, एग्जाम में कहीं से भी क्वेश्चन बन सकता है। बेसिक ऑक्साइड भी पूछा जा सकता है, एम्फोटेरिक भी पूछा जा सकता है, और एसिडिक ऑक्साइड भी और न्यूट्रल ऑक्साइड भी आपसे पूछा जा सकता है। ये डायग्राम पता होना चाहिए आपको। और ये तो हमारे टेलीग्राम पर सेंड कर देंगे, टेलीग्राम को फॉलो कर लेना, लिंक नीचे दे रखा है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है ये चार्ट, बस ये चार्ट याद रख लो आप, और सारे एग्जाम्पल नीचे दे रखे ये, यहाँ से पूछा जाएगा आपसे, ठीक है, आपको समझ में आया होगा। चलो बढ़ते हैं आगे की ओर। Right option is A L two O three. अगला है आपका, कपड़ा उद्योग में सूती और लिनन कपड़ों को विरंजित करने के लिए उपयोग किए जाने वाला यौगिक पहचानो आप। ये तो आपने छोटी कक्षा में पढ़ा होगा दसवीं में, बता दो कि कपड़ों को किससे विरंजित किया जाता है, याद आया कुछ? चलिए, तो कपड़ों को विरंजित करने के लिए उपयोग में लाया जाता है आपका विरंजक चूर्ण। क्या? विरंजक चूर्ण। विरंजक चूर्ण का दूसरा नाम ब्लीचिंग पाउडर। ब्लीचिंग पाउडर बोलो या विरंजक चूर्ण बोलो, एक ही बात है। अब इसका सूत्र, सूत्र आपको बताना है, क्या होता है विरंजक चूर्ण का, ब्लीचिंग पाउडर का सूत्र वो होता है सी ओ सी एल टू। तो यहाँ पर राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका ये रहा, ये होता है आपका। और काफ़ी सारों ने तो देखा भी होगा विरंजक चूर्ण को, ब्लीचिंग पाउडर मार्केट में मिलता है, आप भी ला सकते हो और कपड़ों को क्या कर सकते हो, विरंजित कर सकते हो। चलो मैं दिखाता हूँ आपको विरंजक चूर्ण। ये होता है आपका ब्लीचिंग पाउडर कहो या फिर विरंजक चूर्ण को, एक ही बात है।
है ना, काफ़ी सारे नाम होते हैं इनके। ब्लीचिंग पाउडर भी वही है और विरंजक चूर्ण भी वही है, और आपका कैल्शियम हाइपोक्लोराइड भी वही है। विरंजक चूर्ण को क्या बोलते हैं? कैल्शियम हाइपोक्लोराइड। देख लो आप, ये इस प्रकार का भी आता है और इस प्रकार का भी आता है पाउडर फॉर्म में, ब्लीचिंग पाउडर के नाम से भी। तो यही होता है, ब्लीचिंग पाउडर भी वही है, विरंजक चूर्ण भी वही है, ठीक है, सी ओ सी एल टू। अगला क्वेश्चन तो बहुत ही अच्छा है। साबुन के अणुओं में जल रागी और जल विरागी सिरों की उपस्थिति के कारण वे पानी में भिगोए गए किसी भी पदार्थ पर तेल या मेल के साथ क्या बनाते हैं? मिसेल, मिसाइले, आयनिक लवण, मृत रोगाणु। बहुत आसान है, दसवीं में भी पढ़ा होगा, बारहवीं में भी पढ़ा होगा। मिसेल बनाते हैं, क्या बनाते हैं? मिसेल। तो राइट ऑप्शन यही हो जाएगा मिसेल। और मिसेल कैसी दिखाई देती है, चलो देख लेते हैं। ये देख लो, इस प्रकार से मेल को निकाल लेते खींच के, जो भी आपके कपड़े गंदे होते हैं तो ये इस प्रकार की संरचना बनती है और आपके मेल को खींच लेते हैं इस प्रकार से चारों ओर से, और आपके कपड़े साफ हो जाते हैं। इसमें दो सिरे होते हैं, एक तो होता है हाइड्रोफिलिक सिरा और एक होता है हाइड्रोफोबिक सिरा। ये वाला होता है हाइड्रोफोबिक, ये पानी से डरता है। फोबिक का मतलब क्या होता है? पानी से डरना, ठीक है, इसलिए दूर भाग रहा है ये। ये इस प्रकार की संरचना बनती है काफ़ी सारी, और आपके कपड़े हो जाते हैं एकदम क्लीन, एकदम साफ। किसके कारण? मिसेल के कारण, ठीक है। अगला है आपका सौर ऊर्जा रिक्त स्थान में एटीपी में परिवर्तन होती है। तो यहाँ पर कहने का मतलब है कि जो सौर ऊर्जा है, ठीक है, सौर ऊर्जा किसके द्वारा एटीपी में कन्वर्ट होती है, बताओ। सौर ऊर्जा किसके द्वारा या फिर किसमें एटीपी में परिवर्तन होती है? माइटोकॉन्ड्रिया में, क्लोरोप्लास्ट में, राइबोसोम में, गोल्जी काय में। तो देखो विद्यार्थियों, जो सूर्य की ऊर्जा है, और सूर्य की ऊर्जा से भोजन कौन बनाते हैं? पेड़ पौधे। तो पेड़ पौधे बनाएंगे ना, तो यहाँ पर एक पत्ती का होना जरूरी है, और पत्ती में क्या रहता है? क्लोरोप्लास्ट। और क्लोरोप्लास्ट तो समझ गए होंगे आप, क्लोरोप्लास्ट का नाम आता ही कि ऑप्शन भी तो ये दे रखा है क्लोरोप्लास्ट। तो इसका मैं डायग्राम भी दिखा देता हूँ आपको। ये देखो आप, ये सूर्य का प्रकाश आया, ये यहाँ पर पत्ती में क्या होता है? क्लोरोप्लास्ट होता है, ठीक है, ये पेड़ की पत्तियों में। और यूज क्या हो रहा है इधर? H two O C O two use हो गया, ओ टू निकल गई, और नीचे देखो ए टी पी बन गया आपका। और ये आपका जब उच्च कक्षा में जाओगे तो आप केल्विन साइकिल के बारे में पढ़ोगे, तो ये ए टी पी ये रहा। तो कितना आसान है विद्यार्थियों। और जब यहाँ पर आप जो पत्ती है पेड़ की, उसको क्लोरोप्लास्ट देखोगे तो इस प्रकार का होता है क्लोरोप्लास्ट, इस प्रकार की संरचना होती है, स्ट्रोमा होता है, और इसमें देख लो कौन कौन से लेयर होते हैं। स्ट्रोमा होता है आपका, लुमेन होता है, आउटर लेयर होती है, ठीक है। तो ये संरचना भी पता होना चाहिए आपको। ये है आपका क्लोरोप्लास्ट, तो इसीलिए राइट ऑप्शन क्या होगा, क्लोरोप्लास्ट। अब काफ़ी सारे विद्यार्थी क्या करते हैं, यहाँ पर एटीपी का नाम सुनते ही वो माइटोकॉन्ड्रिया को समझते हैं, बट माइटोकॉन्ड्रिया क्यों होगा, क्योंकि यहाँ पर सूर्य प्रकाश आ गया तो फिर माइटोकॉन्ड्रिया का रोल इसमें नहीं होगा, क्योंकि हम तो क्या है अंधेरे में भी हमारा तो पचन हो जाता है, क्योंकि हमारे लिए प्रकाश जरूरी नहीं है भोजन करने के लिए, ठीक है, वो पेड़ों के लिए है। चलिए, यदि तत्व एक्स की परमाणु संख्या उन्नीस है तो इसका ऑक्साइड का सूत्र क्या होगा बताओ। अब यहाँ पर पहले तो पता होना चाहिए कि उन्नीसवें नंबर पर आता क्या है, जिसकी परमाणु संख्या उन्नीस है वो तत्व कौन सा है, वो है आपका पोटेशियम। पोटेशियम, और पोटेशियम को किससे लिखते हैं, कैसे। अब बताओ इसका ऑक्साइड का सूत्र क्या होगा। बहुत आसान, पोटेशियम ऑक्साइड का सूत्र कैसे लिखते हैं हम, के टू ओ ऐसे तो लिखते हैं। तो यहाँ पर कहाँ दे रखा है ये सिचुएशन, ये दे रखी है आपके के टू ओ, ये दे रखी है आपके इधर ऑप्शन डी में एक्स टू ओ यानी कि के टू ओ। कितना आसान है विद्यार्थियों, क्योंकि यहाँ पर पोटेशियम को कभी भी हम ये नहीं लिख सकते, ये वाला के ओ टू नहीं लिख सकते, और ना ही इसको के ओ लिख सकते, और ना ही यहाँ पर के टू ओ टू लिख सकते, बस हम के टू ओ लिख सकते हैं। तो ये वाला सही है, ठीक। चलिए अगला, यहाँ पर मस्तिष्क का सोचने वाला हिस्सा बताना है आपको, थिंकिंग पार्ट ऑफ ब्रेन। तो आपको पता है कि हमारे ब्रेन को तीन हिस्सों में बांटा गया है, hind brain, mid brain, fore brain. तो यहाँ पर कौन सा हिस्सा सोचने का काम करता है? जैसे अभी आप पढ़ाई कर रहे हो, सोच रहे हो कि एंट्रेंस एग्जाम देना है हमको, तैयारी करनी है, तो ये कौन से हिस्से से हो रहा है पॉसिबल? तो बहुत ही आसान है, मैंने आपको बताया भी था कि हर एक ब्रेन का जो हिस्सा है उनका अपना अपना एक फंक्शन होता है। तो जो सोचने समझने वाला हिस्सा होता है वो होता है फोर ब्रेन, ठीक है, फोर ब्रेन के अंतर्गत। तो ये दे रखा आपका फोर ब्रेन। अब इसको डायग्राम से भी समझ लेते हैं। देखो विद्यार्थियों, हमारा जो मस्तिष्क है इसको तीन भागों में बांटा गया है। ये जो ऊपर वाला है ये पूरा का हिस्सा क्या है, ये फोर ब्रेन में आता है, ठीक है। और ये वाला जो हिस्सा है, जैसे एक तो ये वाला और ये किधर ऐसे होता है, इसके बीच वाला इसको बोलते हैं मिड ब्रेन, ठीक है। और ये नीचे पीछे जो होता है इसको बोलते हैं हैंड ब्रेन।
तो सोचने समझने की पूरी क्षमता हमारी यहाँ पर होती है ऊपर वाले फोर ब्रेन में। अब आप बोलेंगे सर ये हैंड ब्रेन क्या काम करता है फिर? ये हैंड ब्रेन यानी कि जो पश्चिम मस्तिष्क है, ये आपके अनैच्छिक क्रिया, अनैच्छिक जैसे कि सांस लेना, छोड़ना, हृदय का धड़कना या फिर उल्टी हो गई, ये सब जो अनैच्छिक क्रियाएं होती है वो हैंड ब्रेन के अंदर में आती है। और मिड ब्रेन में होता है आपका हार्मोन से रिलेटेड फंक्शंस हो गए। तो ऐसे आपको फंक्शन पता होना चाहिए। जैसा कि आप यहाँ पर भी देख सकते हो, ये इसके पार्ट देख लो आप, ये आपका पूरा का पूरा फोर ब्रेन, ये हैंड ब्रेन जिसको आप सेरेबेलम भी बोल सकते हो, और फोर ब्रेन को आप सेरेब्रम भी बोल सकते हो। तो ऐसे आपको नॉलेज होना ज़रूरी है। और आप यहाँ पर देख भी सकते हो हर एक ब्रेन का काम, फोर ब्रेन का देख लो आप, sensory information, help with reasoning, यानी कि पढ़ने में, प्रॉब्लम सॉल्व करने में, सोचने में सारा फोर ब्रेन का काम दे रखा है। हैंड ब्रेन में क्या दे रखा है, ऑटोमेटिक कनेक्शन, ठीक है, जैसे पलकों का झपकना, सब ये कोऑर्डिनेशन हो गया, मूवमेंट हो गया, ठीक है। कोऑर्डिनेशन और मूवमेंट भी हैंड ब्रेन से होता है, जैसे कि हम किसी पे चलते हैं ना साइकिल वगैरह पे, तो वो भी इसी से होता है, ठीक है। माइंड ब्रेन यानी कि मिड ब्रेन में क्या आएगा, रेगुलेट मूवमेंट प्रोसेस, सुनने की, देखने की क्रिया। तो ऐसे आपको पता होना चाहिए विद्यार्थियों। सो इसीलिए राइट ऑप्शन हो जाएगा फोर ब्रेन, क्योंकि ये सोचने का काम यही करता है। अगला जो क्वेश्चन है, वह हार्मोन जो फलों और सब्जियों में प्रचुर मात्रा में रहता है, फलों और बीजों में प्रचुर मात्रा में रहता है, फलों और बीजों में प्रचुर मात्रा में रहता है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन। वह हार्मोन है आपका, याद रखना, साइटोकाइनिन। कौन सा है? साइटोकाइनिन, याद रखना है आपको साइटोकाइनिन। कौन सा हार्मोन है? साइटोकाइनिन। अगला, प्रकाश संश्लेषण का पहला चरण है, बता दो अब आप, प्रकाश संश्लेषण का पहला चरण कौन सा है बताओ। तो पहला चरण में आपका होगा क्लोरोफिल द्वारा प्रकाश ऊर्जा का अवशोषण। अभी मैंने आपको डायग्राम दिखाया था ना, क्लोरोफिल द्वारा प्रकाश ऊर्जा का अवशोषण होगा, उसके बाद ही अगली प्रोसेस होगी। पहला चरण यही है, कम से कम प्रकाश का अवशोषण होगा, फिर उसके बाद ही क्या होगी अगली प्रोसेस। तो राइट ऑप्शन क्या होगा आपका, क्लोरोफिल द्वारा प्रकाश ऊर्जा का अवशोषण। जैसा कि यहाँ पर आपका प्रकाश है, ये आपका पत्ती है पेड़ की। अब पत्ती के अंदर क्या होता है देखो आप, ये होता है पत्ती के अंदर, ये प्रकाश का क्लोरोफिल अब्जॉर्बेशन करेगा, उसके बाद ही आगे की प्रोसेस हो पाएगी पत्ती में। तो ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए, इधर देखो आप, ठीक है। तो इसीलिए हमारा आंसर क्या था, क्लोरोफिल। तो ऐसे डायग्राम के साथ वीडियो आपको मिलते रहेंगे। चैनल सब्सक्राइब कर रखा होगा, बेल आइकन पर प्रेस कर रखा होगा, और हाँ टेलीग्राम को फॉलो अवश्य कर लेना, लिंक नीचे दे रखा है, और MKS ACADEMY APP को डाउनलोड कर लेना ताकि आपको PDF मिलता रहे।